हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। 15 जनवरी 2024 को Mayawati जी का अड़सठवां जन्मदिन मनाया जाएगा और इसको लेकर जो पार्टी के पदाधिकारी हैं, नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, सब जश्न में डूबे हुए हैं। कहा जा रहा है कि इस बार का जन्मदिन बसपा आर्थिक शक्ति के रूप में मनाया जाएगा। जी हां दोस्तों, मेहमानों की भी सूची तैयार हो रही है और इस बार का जन्मदिन बीएसपी सुप्रीमो के लिए बहुत ज्यादा खास होगा। आपको याद दिला दूं कि 2023 में 2023 15 जनवरी 2023 को जब बसपा सुप्रीमो ने अपना जन्मदिन मनाया था तो उसे जन कल्याणकारी दिवस के रूप में मनाया गया था। तमाम नेता कार्यकर्ता संकल्प ले रहे थे कि बहन जी को 2024 में पीएम बनाना है। और दोस्तों आपको यह भी याद दिला दूं, जब 15 जनवरी 2023 को Mayawati जी का जन्मदिन था तो उस समय बीएसपी सुप्रीमो ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया था। कहा था लोकसभा समेत सभी विधानसभा चुनाव बीएसपी अकेले लड़ेगी, किसी भी पार्टी से गठबंधन नहीं करेगी। यह 15 जनवरी 2023 की बात है। जैसे ही विधानसभा चुनाव के नतीजे आए, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना, मिजोरम के जब नतीजे आए, उसके बाद बीएसपी सुप्रीमो ने एक और ऐलान किया। कहा कि हम कभी भी किसी के साथ देश हित, लोकतंत्र हित में जा सकते हैं और हमारे दरवाजे गठबंधन के लिए खुले हैं। इस बयान का सीधा-सीधा अर्थ यही निकाला गया कि बसपा सुप्रीमो भी गठबंधन में आएंगी। इस बीच एक हेडलाइन लगातार चल रही है। हेडलाइन देखिए, जनवरी में Mayawati कर देंगी आर पार वाला ऐलान। तो दोस्तों जनवरी में यानी 15 जनवरी को बीएसपी सुप्रीमो बहुत बड़ा ऐलान करेंगी गठबंधन को लेकर। आपको यहां पर याद दिलाना चाहूंगा कि बीएसपी 2.0 ऐप की लॉन्चिंग भी 15 जनवरी को होने जा रही है। Mayawati जी आकाश आनंद की निगरानी में बीएसपी का ऐप लॉन्च होने वाला है, तैयार हो रहा है और बीएसपी 2.0 जो ऐप है उसकी लॉन्चिंग 15 जनवरी को हो जाएगी। ये बीएसपी 2.0 दोस्तों एक अपने आप में अद्भुत प्रयोग है बीएसपी में। कहा जाता है उन्नीस सौ चौरासी से लेकर 2023 तक की बीएसपी अलग, 2024 से आगे की बीएसपी बीएसपी 2.0 रहेगी। हाईटेक हो जाएगी बीएसपी।
IT cell की कमी महसूस नहीं होने दी जाएगी। कार्यकर्ताओं को पल पल की अपडेट मिलेगी। कोई भी मायावती जी के बारे में फर्जी खबर नहीं चला पाएगा, नहीं दिखा पाएगा, उसका तुरंत मुंहतोड़ जवाब दिया जाएगा। आप देखते होंगे भारतीय जनता पार्टी का IT cell किस तरीके से आए दिन प्रोपेगेंडा फैलाता है, तो उसी को मात देने के लिए बीएसपी 2.0 की लॉन्चिंग होने जा रही है 15 जनवरी को। दोस्तों, बहुत सारे मेहमानों की सूची भी तैयार की जा रही है। कहा जा रहा है कि सोनिया गांधी जी भी मायावती जी के जन्मदिन पर आ सकती हैं। सोनिया गांधी जी भी मायावती जी के जन्मदिन के मौके पर मेहमान होंगी। ये सूत्रों के हवाले से एक बहुत बड़ी खबर मैं आप तक पहुंचा रहा हूं दोस्तों। हालांकि ये बात दीगर है कि बीएसपी सुप्रीमो अपना जन्मदिन अपने लोगों के बीच मनाती हैं। अब ये जो खबर है इसको लेकर बहुत ज्यादा सोशल मीडिया में भी चर्चा उठ रही है। कहा जा रहा है कि सोनिया गांधी जी इस बार खास मेहमान होंगी मायावती जी की। और देखिए, अगर ऐसा होता है तो ये बहुत बड़ी घटना अपने आप में मानी जाएगी, ऐतिहासिक घटना। दोस्तों, वैसे मैं आपको बता दूं, ये कोई बड़ी बात भी नहीं है। मायावती जी और सोनिया गांधी के रिश्ते बहुत ही अच्छे हैं, कभी दोनों के बीच कोई विवाद नहीं हुआ अभी तक। दोनों के बीच सौहार्दपूर्ण रिश्ते हैं। और अगर सोनिया गांधी जी मायावती जी के जन्मदिन के मौके पर मेहमान बनती हैं तो इसमें कोई बुराई नहीं है। और वैसे एक बात और आपको यहां पर बताना चाहता हूं, गठबंधन को लेकर गठबंधन को लेकर एक बहुत बड़ा ऐलान भी 15 जनवरी को होने वाला है। कहा जा रहा है बस मायावती जी की मुहर लगने वाली है। आपको याद दिला दूं, तमाम अपडेट्स क्या आ रहे हैं। अपडेट ये हैं कि तमाम नेताओं ने बीएसपी सुप्रीमो को India Gathbandhan में लाने के लिए प्रयास तेज कर दिए हैं। चाहे वो अजय राय हों, अजय लल्लू साहब हों या कांग्रेस के दूसरी पंक्ति के नेता हों, वो लगातार बीएसपी सुप्रीमो को India Gathbandhan में लाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको याद दिला दूं कि अखिलेश यादव जी इस समय अपने प्रत्याशियों का ऐलान कर रहे हैं। अब उन्हें India Gathbandhan की कोई जरूरत नहीं है। वो कह रहे हैं कि पीडीए ही एनडीए को हराएगा और इसीलिए कहा जा रहा है कि अब एंट्री सीधे होगी बीएसपी सुप्रीमो की। बीएसपी सुप्रीमो ही India Gathbandhan का उत्तर प्रदेश में नेतृत्व करेंगी। दोस्तों, सीट बंटवारे को लेकर भी कांग्रेस पार्टी को दिक्कत है। जिस तरीके से अखिलेश जी के द्वारा ऑफर दिया गया, कहा जा रहा है कि अखिलेश यादव जी ने 10 से 15 सीटें कांग्रेस पार्टी को दी थी और अपने पास 60 सीटें 60 सीटें रखी थी।
और यहां तक कि अब आगे बढ़ते हुए अखिलेश जी ने तमाम प्रत्याशियों का ऐलान करना भी शुरू कर दिया है। ये वही अखिलेश जी हैं जो मायावती जी को भारतीय जनता पार्टी की बी टीम कहते हैं। तो दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी का असली बी टीम कौन है, ये जनता आप लोग बखूबी समझते हैं। इस समय सबसे ज्यादा जरूरी क्या है? मुझे लगता है इस समय सबसे ज्यादा जरूरी है बीजेपी की विचारधारा के खिलाफ लड़ाई लड़ने वालों को इकट्ठा होने की, इकट्ठा होने की जरूरत है। अभी अपने स्वार्थों को अलग रख देने की जरूरत है, अपने जो ईगो हैं उसको दूर रख देने की जरूरत है, उसको दूर कर देने की जरूरत है। अगर वाकई India Gathbandhan का गठन इसलिए हुआ है कि वो भारतीय जनता पार्टी को मात देगी, तो उत्तर प्रदेश में एक मजबूत गठबंधन बनाना पड़ेगा। क्योंकि याद रखिए, 22 जनवरी को राम मंदिर का उद्घाटन हो रहा है। सोनिया जी, खड़गे जी को बुलाया गया। सूत्र ये भी कह रहे हैं कि मायावती जी को भी निमंत्रण दिया जा रहा है। तमाम नेताओं को, केजरीवाल, सीताराम येचुरी जैसे तमाम नेताओं को 22 जनवरी के लिए न्योता भेजा जा रहा है। तो बीजेपी अपनी चाल चल रही है, बीजेपी अपनी पिच जो है वो तैयार कर रही है। एक ऐसी नेता जो बीजेपी की पिच पर कभी नहीं खेलती हैं, वो हैं बीएसपी सुप्रीमो मायावती। तो दोस्तों, बीएसपी सुप्रीमो अक्सर बीजेपी के पिच को हमेशा कहीं ना कहीं रौंद देती हैं और अपनी एक नई पिच तैयार करती हैं, जहां बीजेपी राम मंदिर, मंदिर मस्जिद, हिंदू मुस्लिम, तो वहीं बीएसपी सुप्रीमो अंबेडकरवादी विचारधारा के साथ रहती हैं, संविधान बचाने की लड़ाई, लोकतंत्र बचाने की लड़ाई लड़ती हैं और इसीलिए बीएसपी सुप्रीमो सारे नेताओं से अलहदा हैं। और गठबंधन को लेकर कहा जा रहा है कि जिस तरीके से प्रयास किए जा रहे हैं, India Gathbandhan की तरफ से प्रयास किए जा रहे हैं, जरूर ये प्रयास सफल होगा। तो अब ज्यादा दिनों का इंतजार नहीं है, मुझे लगता है एक से दो हफ्ते का इंतजार करना पड़ेगा। उसके बाद मायावती जी खुद ब खुद एक बहुत बड़ा ऐलान करेंगी और पूरा देश इस समय मायावती जी के ऐलान का बेसब्री से इंतजार कर रहा है। यही इंतजार है जो बहुजन समाज है वो भी चाह रहा है कि मायावती जी गठबंधन में आएं, क्योंकि मायावती जी वो ताकत हैं, इतनी ताकतवर नेता हैं कि वो बीजेपी को शिकस्त देने में सक्षम हैं और इसीलिए बिना मायावती जी के India Gathbandhan अधूरा है। तो India Gathbandhan को पूरा करने के लिए मायावती जी को साथ आना पड़ेगा।
और अब तमाम नेताओं के जो रुख हैं India Gathbandhan वालों के, वो नरम पड़े हैं। खुद कांग्रेस आला कमान ये चाहता है कि Mayawati जी India Gathbandhan का हिस्सा हों। अब खबर जो चल रही है कि सोनिया गांधी जी उनके जन्मदिन पर मेहमान होंगी, मेहमान हो या ना हो, लेकिन जरूरी है साथ रहें India Gathbandhan में। जब 2024 का चुनाव हो तो दोनों साथ साथ रहें, जिससे दलित मुस्लिम वोटर एकजुट होकर साथ आएं और सत्ताधारी पार्टी के सपने को चकनाचूर कर दें। तो एक मजबूत गठबंधन ही उत्तर प्रदेश में बीजेपी को मात दे सकता है और वो हैं सोनिया जी, Mayawati जी। ये साथ आ गए, उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और बीएसपी साथ आ गए तो खेल बिल्कुल पलट जाएगा। तो बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। Mayawati जी के जन्मदिन के मौके पर आप उन्हें कैसे बधाई देंगे और गठबंधन को लेकर आप क्या कहेंगे, अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।